अब मोनी गाइज जो मेरे पास गड़ी है यह है एम जी की ग्लॉस्टर अपने सेग्मेंट की किंग है यह बहुत ज़्यादे बड़ी गाड़ी है आज इसका रिव्यू देने जारों मैं आपको फ्रंड में आपको इसकी यह सिल्वर फिनिश वाली ग्रिल मिल जाएगी और इदर हो एम जी का लोगो और फोग लैम मिल जाएंगे यहां पर और दैन रहे हैं प्रजेक्टर मिल जाएंगे विदे डी एरेल अभी पूरी वाक और राउंड कराता हूं आपको यहां आपको नाइंटीन इंच बैस्ट इन सेग्मेंट आपको इसके जो है अलोई वील मिल जाएंगे अ फ्रंड में भी और साइड में भी आपको पार्किंग सेंसर मिल जाएगी और इसके मिरर ना जो यह काफी बड़े हैं जो हेल्प करते हैं पिछे देखने के लिए रियर में और यहां पर की लैसे इंट्री अंदर इंट्री करते ही गाड़ी में ऐसी फिलिंग आथीह कि भाई यही है बस इससे आगे कुछ नहीं है जैसे गाड़ी में ब delegation वैसे यह सीट अपने आप सेट हो क्योंकि इसमें memory seat आती है, दो memory seat आजेंगे, और ये वाले mirror है, ये भी आपको खुद वो खुद सेट हो जाएंगे, memory के साथ ही, और mirror में ये देखी यहां होगा, ये वाला, ये blind spot है, अगर को पीछे से बंदा आता है, और वाक्य गाड़ी में बैढते ही आपको feel आएगा कि ह हाँ भाई, ये ही है बस, center console ले लिजिए, arm rest लेजिए, आसे कूलती है, अच्छे कासी है, अच्छे कासी स्पेस है, रख सकते हैं, कुछी बोटर रख सकते हो, फिर, soker भी दी रखी अंदर, अच्छी कासी गाड़ी है ये तो, सारी leather finish मिलेगी आपको, सारी leather finish मिल जाएगी, ऐसा steering मिल जाएगा आपको, वो ये सिर्फ automatic diesel में आती है, 28cc engine है, वो 215 bhp, 4000 rpm, 480 का torque है, अच्छी गाड़ी है, ड्राइवर औ को ड्राइवर दोनों ही आपको electrically adjustable seats मिलेगी, यहाँ अपना mirror set कर सकते हो, mirror की setting करना जाते हो, left, right का जहां भी करना जाते ह है, गाड़ी को करते है, start, गाड़ी को start करते है, ऐसा कुछ आ जाएगा, M.I.D. बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, एक साड़ आपको speedometer, दूसरी साड़ आपको tachometer मिल जाएगा, यह देखिए, सब कुछ, भाई, seat belt कॉन सिल करके, टायर का दे रहा कि, टायर कॉन सा है, फेलर क्या हो रखा है, यह सब दे रहा है, full knowledge देगा है यह आपको, य यह नहीं कि नहीं गाड़ी का review करो, अच्छी कासी गाड़ी है, अच्छी कासी चली हुई गाड़ी है, यह देखिए, यहां आपको बटन मिल जाएगे, यहां आपको मिलेगा, adopted cruise control, बाकी गाड़ीों में cruise control है, बटे इसमें adopted है, यह आगे वाली गाड़ी को adopt कर लेता है, वैसे तो automatic में है, बट अगर आप मतलब होई shock है, paddle shifter भी दे रखिया है company में, भाई यहां से आप इसके MID change कर सकते हो, कि आपको home screen पे क्या रखना है, दिखिए, सब आ जाएगा इस पे, average fuel, सब आ जाएगा, कितनी देती है, battery सब कुछ आ जाएगा, range कितनी है, अब आते है, इसके infotainment system है, यह भी भाई अपने segment का king है, home screen में आपको navigation मिल जाएगा, weather मिल जाएगा, music मिल जाएगा, radio मिल जाएगा, AC के control मिल जाएगे, और यहां आपको मिल जाएगा, अगर hypercar play है तो android auto, Ghana मिल जाएगा, short video में आपको news मिल जाएगी, यहां आपको इसकी more setting, Bluetooth connectivity folder होग अच्छा है, इसका response भी अच्छा है, यहां आपको इसकी AC vendor मिल जाएगे, auto AC मिल जाएगा, सारा soft अच्छा है, बहुत प्यारा लगता है, बहुत प्यारा, और यहां आपको मिल जाएगा wireless charger, इधर phone रखने के लिए, इधर रखा, और देन बंद कर दिया, अगर उपर कुछ जाएगा, यह भी आपको space मिल जाएगा, center console में आते हैं, आपको बटनों की बर्मार मिलेगी, इसमें मिल जाएगा, hill descent, traction control, idle, stop, start, auto park भी इसमें आता है, auto park, अतलब खुद गाड़ी sense कर लेती है, और आपको सिर्फ steering आप चोड़ सकते हो, और race or break, आपको करना पड़ेगा, इसमें गाड़ी कुद पार कर लेगी, इसमें differential lock भी आता है, क्योंकि यह off-road vehicle है, तो इसमें differential lock भी आता है, then lane departure warning, इसमें ADAS level 1 के feature आते हैं, और यह इसका एक feature यह दे रखा है, यहां से आपको इसको on-off भी कर सकते हो, सीध ही, हाँ, इसमें जो front वाली seat है, driver वाली, वाली, driver and code driver, दोनों heated है, यह बता नहीं क्यों दे रखा इनोंने, और यह बहुत अच्छा है, यहाँ पी है, यहाँ बटन है, इसे ट्रेस करूँगा, then, then इसे प्रेस करते ही, इसे में, इसे नूटल आ जाएगा, then फिर से एक क्लिक करूँगा, then पी आ जाएगा, simple, और यह इसकी parking parking brake, और यह इसके mode है, अभी auto पे है, then मैं sports, अभी sports करूँगा, तो इदर आ गए, लिख्या हुआ आएगा, sports mode पे गड़ी है, और यहाँ भी लिख्या हुआ आएगा, sports mode, जैसे मैं इसको दोबारा auto पे करूँगा, then auto पे चला जाएगा, ऐसे इसके mode है, mud mode है, sand mode है, roke mode है, eco mode है, यह सारे mode जो भी है, यह चलती गाड़ी पे हो जाएगे, change, बट सिर्फ एक रोक mode यह नहीं होगा, इसके लिए आपको गाड़ी न्यूटल करने पड़ेगी, then फिर ही यह change होगा, यह देखिए, गाड़ी नहीं भाई भवाल है, पूरा, सारी, सारी leather touch, सारी leather touch दे इसमें, वह ही आप 100 English command मिल जाएगी, और उपर जाते ही, यहां पे auto मिल जाएगा आपको, mirror, then बाही इंडिया, हर गर की चोईस, बाही सुनरूफ चाहिए हमें, प्यारनम, वह इसमें मिल जाएगा, चलो गाइज, अभी देखते हैं, पीछे का बताता हूं आपको, बंद कर देता हूं, गड़ी को, अभी जैसे बंद करूँगा, डोर ओपन करूँगा, यह देखिए, seat अपने पीछे जा रही है, इसे कहते है, memory seats, अभी यह देखिए, यह बटन मिल जाएगा, आपको, memory seats, with the number sport, number sport भी यहां पे set, number sport कहीं कोई पता नहीं होगा, क्या होता है, number sport होत होता है, कि यह वाला, back वाला, यहां से portion उड़ जाता है, यह देखिए, mg की batching मिल जाएगी, lighting के साथ, और यहां अभी दिख नहीं होगा, आपको, और यहां पे light दे रखिए, puddle lights, यहां पे mg की गोल बना हुआता है, rear seat में जाते ही, भाई, पता चलता है, कि हाँ, rear में भी इसके मज़े है, rear में जा हुए, then इसमें, six और seven seat की option मिल जाती है, आपको, seat जो है, आगे पीछे हो जाएगी, यह वी, वो सबसे बड़ी है बात है, जो इसके, यह न, यह देखो, adjust हो जाते हैं, यह आपको adjust करने है, और इधर भी आपको अच्छा का सा space मिल जाएगा, बह बड़िया space मिल जाएगा, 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